Hello friends, welcome to Angular 9। ये हमारा 61 ट्यूटोरियल है एंगुलर का, जिसमें हम लोग बात करेंगे अपने एक बेटर वे की, जिसमें हम अपने एलिमेंट को एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, इससे पहले वाले ट्यूटोरियल में हमने ये सीखा था कि कैसे हम अपने एलिमेंट को एक्सेस कर पाएंगे, लेकिन वो बेस्ट वे नहीं है। क्यों नहीं है बेस्ट वे? क्योंकि कई बार ऐसा होता है जो आपका एंगुलर होता है वो आपके टेम्पलेट को बिना डोम के रेंडर कर देता है। तो उस केस में आपको ये प्रॉपर्टी जो यहाँ पर मिल रही है हमारे बेसिक हाईलाइट में, वो प्रॉपर्टी वहाँ पर नहीं मिलेगी। ये ज़्यादातर कब होता है, जब आप सर्विस वर्क से रिलेटेड कोई इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं तो वहाँ पर इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है। तो इस तरह की प्रॉब्लम ना आए तो हम लोग क्या करेंगे, एक इम्प्रूव वर्जन को सीखेंगे। और यहाँ पर देखिए, जो आपका एंगुलर है सिर्फ ब्राउज़र तक ही सीमित नहीं है, इसको हम बहुत जगह यूज़ करते हैं। ऐसे कि एग्जांपल के तौर पे सर्विस वर्क के लिए अगर इसको यूज़ करना है तो वो इन्वायरमेंट ऐसा होता है जहाँ पर आपका जो ये जो आपकी टेम्पलेट है वो बिना डोम के ही रेंडर कर दी जाती है एंगुलर द्वारा। तो उस केस में आप ये प्रॉपर्टी को एक्सेस नहीं कर पाएंगे। तो हम क्या करेंगे, एक नया डायरेक्टिव बनाएंगे जो कि इसका बेटर अप्रोच होगा। इसी कोड में हम कर सकते थे, लेकिन हमने सोचा कि दोनों कोड को एक साथ रखेंगे तो आपके लिए बेटर होगा। और आप भी ऐसे कीजिएगा, दोनों कोड को एक साथ रखिएगा कि आपको सीखने में आसानी हो। तो सबसे पहले एक डायरेक्टिव बना लूँगा मैं और कमांड प्रॉम्प्ट का यूज़ करूँगा मैं उसके लिए। तो यहाँ पर लिखूँगा सबसे पहले एन जी, फिर शॉर्टकट यूज़ कर रहा हूँ मैं, G for generate, D for directive होगा, और फिर डायरेक्टिव का आप नेम दे देंगे जो भी आपको नेम देना होगा। तो यहाँ पर हमारा बेटर अप्रोच है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ बेटर। तो यहाँ पर देखिए स्पेक वाली फाइल और एक हमारी डायरेक्टिव वाली फाइल बन गई। तो स्पेक वाली फाइल को डिलीट कर लेते हैं, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एक नया फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं इसके अंदर, जिसको मैं दूंगा नेम बेटर हाईलाइट। ये मैंने इसे नेम दिया और इसके अंदर ही हम इसको डाल देंगे, इधर मूव कर देते हैं इसके अंदर इसको। ये हमने इसके अंदर इसको मूव कर लिया। अब देखिए इसको यूज़ करेंगे, ये हमारा बन के आ चुका है डायरेक्टिव और इसका नेम है। यहाँ पर ये हमसे पूछ रहा है कि इंपोर्ट जो हमने किया है उसे हम अपडेट कर लें, तो हम यहाँ पर यस करेंगे इसे, ताकि इसका जो इंपोर्ट किया गया है app module dot T S में वो आपका आ जाए। Better highlight, better highlight dot directive यहाँ पर से हमारा इंपोर्ट हो चुका है। इसको अपडेट करने का पूछा था वो, तो हमने यस बोल दिया। तो यहाँ पर देखिए वही कोड है, सेम कोड, कंस्ट्रक्टर हमारा बना हुआ आ रहा है। और हम किसको इम्प्लीमेंट करेंगे, अपने ऑन इनिट को इम्प्लीमेंट करेंगे यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए मैं पहले वाले बेसिक जो हाईलाइट था उसमें प्राइवेट एलिमेंट रेफरेंस का यूज़ कर रहा था, इसका भी यूज़ मैं करूँगा अपने यहाँ पर अपने जो बेटर हाईलाइट में, लेकिन मैं एक और चीज़ का यूज़ करूँगा, एक और आर्गुमेंट मैं यहाँ पर पास करूँगा जो कि होगा आपका रेंडर टू। तो यहाँ पर लिखता हूँ प्राइवेट, ताकि मैं इसे प्रॉपर्टी की तरह एक्सेस कर सकूँ। इसे मैंने दिया रेंडरर और यहाँ पर रेंडरर।
टू। पहले यहाँ पर इसे renderer version two V two के नेम से एक्सेस किया जाता था, लिखा जाता था। अब इसे चेंज कर दिया है रेंडर टू में, तो ये चेंज आ गया आपके एंगुलर के बाकी वर्जन से यहाँ पर एंगुलर नाइन में। अब यहाँ पर इसके अंदर हम कोई भी कोड लिख सकते हैं, लेकिन मैं क्या करूँगा, इंप्लीमेंट करूँगा ऑन इनिट का। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ इम्प्लीमेंट और यहाँ पर ऑन इनिट को इम्प्लीमेंट कर लेते हैं और इसको इंपोर्ट भी कर लेंगे एंगुलर कोड से ऑन इनिट, और यहाँ पर इसका यूज़ कर लेते हैं ng on init parenthesis curly braces, और यहाँ पर लिखता हूँ मैं this dot renderer dot set style. Set style जैसे आपको नेम से पता चल रहा है, ये क्या करेगा, आपको इसके स्टाइल को सेट करने में आपकी मदद करेगा। और इसमें हम चार आर्ग्यूमेंट को पास करते हैं। तो सबसे पहले हमें ये पास करना होगा कि हम रेफरेंस कौन सा ले रहे हैं। अब यहाँ पर हमें चार चीज़ें पास करनी होगी। सबसे पहले तो ये पास करना होगा कि हम इसमें कौन सा एलिमेंट पास कर रहे हैं, कहाँ पर हमारा ये ऐप बेटर हाईलाइट ये यूज़ हो रहा है एज अ एट्रीब्यूट की तरह, तो वहाँ पर वो वहाँ पर हमें वो एलिमेंट बताना होगा। और एलिमेंट हम कैसे एक्सेस कर सकते हैं, प्राइवेट एलिमेंट रेफरेंस और एलिमेंट रेफ की मदद से इसे हम एक्सेस कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसका भी यूज़ मैं कर सकता हूँ। यहाँ पर इसे पेस्ट कर लूँगा और यहाँ पर कॉमा का यूज़ कर लूँगा। और यहाँ एलिमेंट रेफरेंस का यूज़ कर रहे हैं तो एलिमेंट रेफ को हम इंपोर्ट भी कर लेंगे। और यहाँ सेट स्टाइल, तो सबसे पहले मुझे दिस डॉट और इसका नेम थोड़ा चेंज कर लेते हैं, इसका हम नेम कर लेते हैं ई एल रेफ, ये कर लेते हैं इसका नेम, लिखने में आसानी होगी। E L ref element reference use करेंगे और इसका नेटिव एलिमेंट को एक्सेस करते हैं। इस नेटिव एलिमेंट में मुझे क्या चेंज करवाना है, सबसे पहले तो मुझे इसका बैकग्राउंड चेंज करवाना है। तो सिंगल कोटेशन के अंदर हम ये लिखेंगे, ये जो सेकंड जो आर्ग्यूमेंट होगा वो ये बताएगा कि क्या चेंज करना है, बैकग्राउंड का कलर चेंज करना है और क्या वैल्यू देनी है उसकी वो चेंज बताएंगे। तो यहाँ पर हम देनी है वैल्यू ब्लू। और इसके बाद चौथा जो लास्ट ऑप्शन होता है वो ऑप्शनल होता है और उसमें हम लोग फ्लैग सेट करते हैं। अब देखिए फ्लैग का मतलब क्या हुआ, फ्लैग में यहाँ पर आप कोई इंपॉर्टेंट टैग हो गया वो ऐड कर सकते हैं। सेव कर लेते हैं इसे और app component dot H T M L file में आ जाएंगे अपने, और जहाँ पर हम इसको यूज़ करते हैं उसी तरह से हम अपने बैटर हाईलाइट को भी यूज़ कर लेंगे। बस यहाँ पर इसका नेम चेंज कर लेंगे, बैटर, यहाँ से कॉपी कर लेते हैं इसे, इसके सेलेक्टर को बैटर हाईलाइट पेस्ट कर लेंगे यहाँ पर, और यहाँ पर बेसिक की जगह लिख देते हैं बैटर हाईलाइट। सेव करते हैं इसे और इसे रन करेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड हमारा आउटपुट क्रिएट हो चुका है स्टाइल में विथ बेटर हाईलाइट डायरेक्टिव्स, और यहाँ पर हमने इसका यूज़ कर लिया है। Thank you for watching this video, good bye, take care.